Good morning students. Today I am going to discuss next chapter that is alcohol and phenol. Alcohol में बेटा हम ग्रुप यूज़ करते हैं हाइड्रोक्सिल ग्रुप, अल्कोहल बोलते हैं हाइड्रोक्सिल को। और जब ये एलिफेटिक के साथ लगा होता है, मतलब एल्केन के साथ, सिंपल चेन के साथ हाइड्रोक्सिल ग्रुप लगा होता है तो इसको बोलते हैं अल्कोहल। और जब ये रिंग के साथ लग जाए तो इसको बोलते हैं phenol. तो सिंपल एक मिथाइल ग्रुप के साथ मिथाइल अल्कोहल, दो मिथाइल के साथ इथाइल अल्कोहल। और अगर सेकेंडरी कार्बन के ऊपर हाइड्रोक्सिल ग्रुप लगाओ, सेकेंडरी किसको बोलते हैं? जो दो कार्बन से कार्बन अटैच्ड होता है उसको सेकेंडरी बोलते हैं, जो तीन से अटैच्ड होता है उसको टर्शरी बोलते हैं, और जो पहले पे होता है उसको प्राइमरी बोलते हैं। तो सेकेंडरी पे लगा हो हाइड्रोक्सिल ग्रुप तो इसको आइसोप्रोपाइल अल्कोहल बोलते हैं। टर्शरी ब्यूटाइल अल्कोहल, ये गलत लिखा हुआ है, यहाँ पे हाइड्रोक्सिल ग्रुप आएगा, इसको बोलेंगे टर्शरी ब्यूटाइल अल्कोहल। मतलब टर्शरी कार्बन के साथ हाइड्रोक्सिल ग्रुप लग गया उसको बोलते हैं टर्शरी ब्यूटाइल अल्कोहल। नेक्स्ट है methods of preparation of alcohol, preparation from haloalkane. तो सबसे पहले हम हेलो एल्केन से क्या बनाने जा रहे हैं बेटा? अल्कोहल बनाने जा रहे हैं। अगर हम हेलो एल्केन में पोटेशियम हाइड्रोक्साइड डाल दें या फिर कोई भी मेटल हाइड्रोक्साइड डाल दें in the presence of water, तो हमारे पास क्या बन जाएगा? अल्कोहल, साथ में के बी आर और ए जी बी आर बाहर हो जाएगा। नेक्स्ट है preparation from carbonyl compound. By the reduction of carbonyl compound, the reduction can be carried out in the presence of nickel platinum catalyst with lithium aluminium hydride and sodium barium hydride. ये दोनों रिडक्शन में काम करते हैं, पर जो लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड है डबल बॉन्ड को रिड्यूस करता है, जो सोडियम बेरियम हाइड्राइड है डबल बॉन्ड को रिड्यूस नहीं करता है। अब देखो इथेनॉल में हमने ये डाल दिया, लिथियम सोडियम दोनों डाल रहे हैं हम, निकल प्लेटिनम हाइड्रोजन, तो ये क्या करेगा, इस कार्बन की रिडक्शन हो जाएगी सी एच टू और ऑक्सीजन की भी रिडक्शन हो जाएगी ओ एच, बन गया ना अल्कोहल। ये लिथियम और सोडियम बेरियम हाइड्राइड दोनों रिडक्शन करते हैं। रिडक्शन होती क्या है? एडिशन ऑफ हाइड्रोजन। तो नेक्स्ट है sodium barium hydride do not reduced carbon carbon double bond, ये मैंने आपको पहले बता दिया। और जो लिथियम सोडियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड होता है डबल बॉन्ड को रिड्यूस करता है। देखो यहाँ पे बता भी दिया, ये हमारे पास रिएक्शन है। अगर हम लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड डालते हैं तो ये डबल बॉन्ड टूट के सिंगल बॉन्ड बन जाएगा, यहाँ पे भी हाइड्रोजन ऐड हो जाएगा, और ये जो ऑक्सीजन है यहाँ पे भी हाइड्रोजन ऐड हो जाएगा। और अगर हम सोडियम बेरियम हाइड्राइड डालते हैं तो बेटा ये डबल बॉन्ड रिड्यूस नहीं होता है, तो ओनली ऑक्सीजन की क्या हो जाती है, रिडक्शन हो जाती है। By the action of Grignard's reagent, अब हम अल्कोहल बनाने जा रहे हैं ग्रिग्नार्ड्स रिएजेंट डाल के। अब हम फॉर्मेल्डिहाइड ले रहे हैं, उसमें हमने ये ग्रिग्नार्ड्स रिएजेंट डाल दिया। तो देखो बेटा ये क्या हो रहा है, ये जो मिथाइल ग्रुप है इस पर पॉजिटिव चार्ज, मेटल पे सॉरी मिथाइल पे नेगेटिव चार्ज और मैग्नीशियम पे पॉजिटिव चार्ज। पॉजिटिव ने ऑक्सीजन पे अटैक किया, ऑक्सीजन पे नेगेटिव क्यों आया? ऑक्सीजन इज इलेक्ट्रॉन रिच और इलेक्ट्रोनेगेटिव इन नेचर। ये इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा, नेगेटिव चार्ज, नेगेटिव पे पॉजिटिव ने अटैक कर दिया, कार्बन पे पॉजिटिव तो वहाँ पे मिथाइल ने अटैक कर दिया, तो एम जी बी आर बन गया। इसको हाइड्रोलाइज करेंगे, एम जी बी आर यहाँ से निकल जाएगा, यहाँ ओ एच लग जाएगा और एम जी बी और एच। इससे हम लोअर से हायर में भी जा सकते हैं। देखो यहाँ फॉर्मेल्डिहाइड था, यहाँ पे क्या बन गया, क्या बन गया यहाँ पे इथेनॉल, क्या बन गया इथेनॉल। तो इसी तरीके से अगर हम ये लेते हैं, ये क्या है, इथेनल्डिहाइड या फिर इथेनल बोल सकते हैं। इसमें हमने ग्रिग्नार्ड्स रिएजेंट डाल दिया तो एक और कार्बन इंक्रीज हो जाएगा, तो हमारे पास बन जाएगा isopropyl alcohol M G B R O H. Same इसी प्रोसेस से हम बहुत सारी रिएक्शंस को कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है बेटा प्रेपरेशन। ये देखो एसीटोन में अगर हम ग्रिग्नार्ड्स रिएजेंट डालते हैं तो एसीटोन में भी सेम वैसे ही होगा, यहाँ मिथाइल ग्रुप लग गया, ओ के साथ एम जी बी आर लग गया। ठीक है, हाइड्रोलाइज करेंगे, ये जो ओ है इसके साथ एच जुड़ जाएगा, M G B R O H अलग से ले जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है प्रेपरेशन फ्रॉम साइक्लिक ईथर और ऑफ इपॉक्सी एल्कोन एल्केन्स। ऑक्साइम ले लिया हमने, इसमें ग्रिग्नार्ड्स रिएजेंट डाल दिया तो बेटा यहाँ से ये ब्रेक हो जाएगा, C H three C H two C H two, ये वाला भी साथ में जुड़ जाएगा, O M G B R as it is लग गया। अब इसको हमने हाइड्रोलाइज कर दिया तो ये एम जी बी आर चला जाएगा, यहाँ पे ओ एच और M G B R O H लग जाएगा। नेक्स्ट है प्रेपरेशन फ्रॉम एसिड। अगर हम एसिड में लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड डालते हैं तो भी हमारे पास अल्कोहल बनता है। नेक्स्ट है प्रेपरेशन फ्रॉम एस्टर। अगर हम एस्टर में निकल, प्लेटिनम और हाइड्रोजन डालते हैं in the presence of lithium aluminium hydride और सोडियम बेरियम हाइड्राइड, दोनों डालने पड़ेंगे आपको, क्योंकि तब हमारे पास क्या बनता है बेटा, इथेनॉल। क्या बनता है, ethanol, two molecules of ethanol. Next है सपोनिफिकेशन रिएक्शन। ये आप टेंथ में भी करते हो। इसमें हम एस्टर लेते हैं, एस्टर में जब हम सोडियम हाइड्रोक्साइड डालते हैं तो बेटा हमारे पास सोडियम एसीटेट और इथाइल अल्कोहल बनता है। नेक्स्ट है प्रेपरेशन फ्रॉम एमीन्स। अगर हम एमीन में नाइट्रस एसिड डाल दें, एच ओ एन ओ डाल दें, तो हमारे पास क्या बन जाती है, इथाइल अल्कोहल, साथ में नाइट्रोजन और एच टू ओ बाहर हो जाता है। नेक्स्ट है अगर हम एनिलिन में एच ओ एन ओ डाल देते हैं, नाइट्रस एसिड डालते हैं तो phenol बनता है। ठीक है, रिंग के ऊपर हाइड्रोक्सिल ग्रुप लग जाता है। वैसे आप phenol आगे करोगे, इसको यहाँ पे करने की ज़रूरत नहीं है, plus N two plus H two O. Next है प्रेपरेशन फ्रॉम एल्कीन्स। अगर हम कोई भी एल्कीन लेते हैं, मान लो हमने ये ले ली, ब्यूटीन ले ली, इसमें हम मर्क्यूरिस, मर्क्यूरिक एसीटेट डालते हैं, डीमर्क्यूरेशन रिएक्शन, सबसे पहले ये जो डबल बॉन्ड है इसके अराउंड एक साइड OH लग जाएगा, एक साइड मर्क्यूरिक एसीटेट लग जाएगा। फिर हम सोडियम बेरियम हाइड्राइड डालेंगे तो बेटा ये जो एसीटेट ग्रुप है, मर्क्यूरिक एसीटेट है, वो हट जाएगा, वहाँ पे हाइड्रोजन आ जाएगा और ये हमारे पास अल्कोहल बन जाएगा। नेक्स्ट है preparation of alcohol from oxo process. Oxo process में हम इथीन लेते हैं, कार्बन मोनोऑक्साइड डालते हैं, वाटर हाइड्रोजन डालते हैं और ऑक्सो कैटलिस्ट डालते हैं जिसको हम बोलते हैं octa carbonate dicobalt, octa carbonate dicobalt. इसमें हमारे पास पहले एल्डिहाइड बनता है, फिर हम रिडक्शन करते हैं in the presence of nickel, फिर हमारे पास प्रोपेनॉल बन जाता है। नेक्स्ट है रेक्टिफाई स्पिरिट किसको बोलते हैं? 95.5% अल्कोहल एंड 4.5% वाटर, इसको रेक्टिफाई स्पिरिट बोलते हैं। एब्सोल्यूट अल्कोहल 100% अल्कोहल को बोलते हैं। Power alcohol it is a mixture of 20% alcohol and 80% water. इसमें से 1 मार्क्स का क्वेश्चन जरूर आपको पेपर में आता है। और वाटर गैस किसको बोलते हैं? जब हम कार्बन में water, water as a steam डालते हैं और, अ, आयरन क्रोमाइट डालते हैं और 473 केल्विन टेम्परेचर देते हैं तो क्या बनता है? वाटर गैस बनती है। ये कल जितना मैंने आपको भेजा था ये उसका वीडियो है। आई होप आपको जितना मैंने ये करवाया आपको समझ आ जाए।